शहीद आजम भगत सिंह का कहना था कि देश आज़ाद हो जाएगा, गोरे अंग्रेज यहाँ से चले जाएंगे, काले अंग्रेज कुर्सी पर चिपक जाएंगे, कुर्सी पर बैठ जाएंगे, जो गरीब है गरीब होता रहेगा, जो अमीर है अमीर होता रहेगा, कैसी आज़ादी होगी ये? और वही देखने को मिल रहा है। शहीद आजम भगत सिंह ने बहुत सटीक बात कही थी और जो उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जेल डायरी में, मैं नास्तिक क्यों हूँ, उसके अंदर भी तर्क करें यदि हम, बहुत सटीक वह बैठती है कि हम उस ईश्वर अल्लाह के भरोसे यदि बैठे रहते तो हमें आज़ादी ना मिलती। उस समय उनकी सोच थी भगत सिंह की कि जो अंग्रेज है वह अपने गॉड के भरोसे यहाँ पर राज नहीं कर रहे, वह अपनी शक्ति, अपनी तर्क शक्ति, अपने साइंस के आधार पर देश पर राज कर रहे हैं। और यदि हम उस ईश्वर के भरोसे बैठे रहे, उस अल्लाह के भरोसे बैठे रहे कि वही हमें बचाएगा, वही हमें आज़ादी देगा, तो कभी आज़ादी नहीं मिलती। और उसके बाद यदि हम बात कहें गुरु नानक साहब की, जिन्होंने समानता की अलख जगाई, ऐसी क्या मजबूरी थी कि एक अलग पंथ का निर्माण किया गया। मजबूरी आपके सामने, पाखंड बहुत चरम सीमा पर था, जातिवादी व्यवस्था बहुत ज़्यादा पनप रही थी। जो शिष्य थे, जो गुरु के बंदे थे, उन पर अत्याचार बढ़ रहा था और उनको इस व्यवस्था से निकालकर एक अच्छी व्यवस्था में जहाँ समानता हो, भाईचारा हो, उसकी अलख जगाने के लिए गुरु नानक साहब ने एक अलग पंथ का निर्माण किया, जिसको हम गुरु ग्रंथ साहब कहते हैं। और उसके अंदर ही तमाम, चाहे कबीर जी की वाणी हो, कबीर जी के पैगाम हो, चाहे संत शिरोमणि रविदास जी के पैगाम हो, गुरु नानक के और हमारे गुरु गोविंद सिंह जी, जितने तमाम गुरु हुए सभी के उसके अंदर पैगाम और पत्थर के, पत्थर पूजा के खिलाफ रहे हैं गुरु नानक साहब भी, तथागत गौतम बुद्ध भी, तमाम संत महापुरुष पत्थर पूजा के खिलाफ रहे हैं। और यदि हम बात करें मोहम्मद साहब भी पत्थर पूजा के खिलाफ रहे हैं, इसलिए उनका जो इस्लाम है बहुत तेज़ी के साथ बढ़ा, क्योंकि उन्होंने कुछ पाखंड को, कुछ पाखंड, सारा पाखंड नहीं, कुछ पाखंड को निकाल फेंका। सबसे पहले मूर्ति पूजा का विरोध किया। दूसरे नंबर पर बहुत सारे काल्पनिक, काल्पनिक देवी देवता जैसे हिंदू धर्म में इनका निर्माण पर रोक लगाई कि एक ही अल्लाह रहेगा, एक ही अल्लाह। और उसके बाद पनपता रहा, आगे बढ़ता रहा। जो बुराइयां हिंदू धर्म के अंदर दिख रही थी उस समय, जो बढ़ रही थी, उस चीज़ को उन्होंने हटाया और अपने इस्लाम को आगे बढ़ाने में पूरी तरीके से वह सफल होते रहे। यानी कि पत्थर पूजा सबसे बड़ा विनाश का कारण रहा। तथागत गौतम बुद्ध ने विरोध किया, लेकिन आज सबसे ज़्यादा पत्थर की पूजा, पत्थरों की मूर्तियां तथागत गौतम बुद्ध की ही बना डाली उनके प्रशंसकों ने।
डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जी ने पत्थर पूजा का विरोध किया, लेकिन उनकी पत्थर की मूर्ति तमाम भारत के अंदर सबसे ज़्यादा मिलती है। यह एक इंसान की सोच, कह सकते हैं घटिया सोच, यानी कि पत्थर में ना ढूंढकर उनको विचारों में ढूंढा जाए। यदि यदि उनके विचारों पर चला जाए तो कहाँ से कहाँ समाज पहुंच जाए, कितनी तरक्की करने लगे। लेकिन नहीं, करनी पत्थर की पूजा ही है, पिलाना चम्मच से दूध है पत्थर को, रगड़नी अपनी नाक है पत्थर पर। यह है एक घटिया सोच, भेड़ चाल। और इससे बाहर कैसे निकला जाए, सबसे पहले इस पर प्रकाश डालने की कोशिश करनी चाहिए बुद्धिजीवी वर्ग को, और तमाम जनमानस तक यह पहुंचाने की जरूरत है। संत कबीर जी की विचारधारा, संत शिरोमणि रविदास जी की विचारधारा, संत गुरु नारायण जी की विचारधारा, संत गाड़गे महाराज जी की विचारधारा, जितने भी तमाम संत महापुरुष हुए उनकी विचारधारा को जनमानस तक उतारने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देश कल्याण के लिए, समाज कल्याण के लिए बहुत ज़रूरी है, ना कि इन आडंबरों में पड़ना, इस पाखंडवाद में पड़ना। इस पाखंडवाद में तो सदियों से पड़ते रहे हैं। देश समय समय पर गुलाम होता रहा, मुट्ठी भर मुगल आए, मुट्ठी भर अंग्रेज आए। इस पाखंडवाद के चलते उन्होंने इस भारत को गुलाम बनाया, भारतवासियों को गुलाम बनाया, राज किया, और उसके बावजूद भी यहाँ से अभी भी ये पाखंडवाद खत्म नहीं हो सका। अभी भी पाखंडवाद चरम सीमा पर है। अभी भी ये पत्थर पूजा, मूर्ति पूजा, ये तमाम रूढ़िवादी परंपराएं यहाँ पर जीवित है और इनको ख़त्म करना नहीं चाहता एक विशेष वर्ग, जो कि इससे अपना फायदा ढूंढता है, और उसी के खिलाफ लड़ने की ज़रूरत है। जो अपने आप को जन्म सिद्ध मानता है कि मैं जन्म सिद्ध ऊपर हूँ, ऊंचा हूँ, और इसके ऊपर आती है वही बात कि तुम अपनी जाति को ऊंचा करार देते हो, प्रकृति की कारागरी को नकार देते हो, कभी झुकाते हो सर बुतों को अकीदत में और कभी आदमी का सर उतार लेते हो। कि लगा दो जाति का लेबल लहू की बोतल पर, फिर देखते हैं कितने लेने से मना करते हैं। सुबह के समय आज एक बहस हो रही थी, एक हमने लाइव किया था bahujan halchal Facebook Page के माध्यम से, और उसमें एक तिवारी आ गए थे, तिवारी जी, और वह बहसबाजी कर रहे थे। उनको हमने जवाब भी दिए, सटीक जवाब दिए। गाली गलौज ना उन्होंने की और ना हम करना चाहते, ना कभी करेंगे। एक तर्क बातें चल रही थी, विचार, विचार वैचारिक लड़ाई है, ना कि एक व्यक्तिगत लड़ाई, ना कि किसी जाति व धर्म के खिलाफ लड़ाई है। बातें चल रही थी, उनकी बातों का सटीक जवाब दिया जा रहा था। वह कह रहे थे कि यह आरक्षण खत्म होना चाहिए, आरक्षण क्यों है, इन सब बातों का हमने जवाब दिया, बहुत बेखूबी जवाब दिया, अच्छी तरह से जवाब दिया, और यहाँ तक कि कहा कि यदि आप नाली के गटर में उतर जाए, यदि आप सर के ऊपर मैला उठा लिया, उठा ले तो आरक्षण खत्म हो सकता है। और यदि आप जो जन्मसिद्ध अधिकार मानते हो, मंदिर के पुरोहित बन जाते हो, फ्री फंड में चढ़ावा मिलता है, अपना जीवन यापन कर लेते हो, कि यदि आप इस चीज़ को भी ख़त्म कर दे कि कोई भी पुरोहित बन सकता है, कोई भी मंदिर में चढ़ावा खा सकता है, तो शायद ये आरक्षण खत्म हो जाए। इन बातों का हमने जवाब दिया, सटीक जवाब दिया, उनकी कुछ समझ में भी आई बातें। उन्होंने कहा कि संविधान के अंदर यदि वर्ण व्यवस्था खत्म हो गई है, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र खत्म हो गया, तो S C S T O B C general क्यों रखा गया? उसका भी हमने सटीक जवाब दिया कि इसलिए रखा गया जिससे कि समानता बन जाए, क्योंकि जो हजारों वर्षों की असमानता बनी हुई थी मनुस्मृति के दौर से, कि उसको बराबरी लाने के लिए, उस खामी को पाटने के लिए संविधान के अंदर आरक्षण का प्रावधान दिया गया और संविधान के अंदर जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी का प्रावधान इसीलिए दिया गया जिससे कि बराबरी हो सके। जनरल वह जो संपन्न है, संख्या में कम है और संपन्न है, उनको जनरल बना दिया गया और उनके बराबर कैसे होया जाए उसके लिए ओबीसी वर्ग की व्याख्या की गई कि ओबीसी कुछ कुछ संपन्न है, ओबीसी जातियों में उनको रख दिया गया कि इनको कुछ जरूरत है आरक्षण की। उसके बाद एससी अनुसूचित जाति में वह तबका जो अछूत था, जिसके साथ ज़्यादा भेदभाव किया गया, जिसको कर्म के अनुसार जातियों में ढालकर उससे भेदभाव की नज़र से देखा गया, असमानता की नज़र से देखा गया, प्रताड़ित किया गया, हर हक अधिकार से उसको वंचित रखा गया और कार्य भी ऐसे दिए गए जिनसे लोग कतराते थे, उनको अनुसूचित जाति में रखा गया। उनको थोड़ा आरक्षण ज़्यादा दे दिया गया जिससे कि वो जल्दी पनप सके, जल्दी समान हो सके। एसटी वह आदिवासी तबका जो कि सदियों से पेड़ पौधों में, जल जल जंगल जमीनों में अपना जीवन यापन करता रहा, जो इस व्यवस्था से अनभिज्ञ रहा, इस व्यवस्था से दूर रहा, कि उसको और ज़्यादा दिया जाए जिससे वह भी समान आ सके। यानी कि एक बाप के चार औलाद, एक औलाद वह है जो कि ज़्यादा मजबूत है, दूसरा थोड़ा कमज़ोर है, तीसरा उससे भी कमज़ोर है और चौथा सबसे कमज़ोर है। इसके बराबर लाने के लिए इनको थोड़ी जैक लगाई जाए, सपोर्ट लगाई जाए, इनकी थोड़ी मदद की जाए। शिक्षा के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, हर जगह इनको एक लाभ पहुंचाने के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई थी जिससे इसके बराबर हो सके। इन चारों भाइयों की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देश विभाजित ना हो, ये देश एकजुट रहे, इसलिए हम चारों को एक ही मानते हैं कि हम भारतीय हैं सबसे पहले, और भारतीय के नाते हम चाहते हैं कि सब बराबर हो जाए। लेकिन कुछ लोग नहीं चाहते कि सब बराबर हो। ये हमने उनको तिवारी को समझाया, समझ में आया। उसके बाद हमने बहुत सारी बातें बताई, जो जो उनके सवाल थे सबका हमने जवाब दिया, और यहाँ तक कि हमने यह भी कहा कि देश गुलाम क्यों हुआ, किन कारणवश हुआ, ये पाखंडवाद कितना नुकसानदायक है देश के लिए, इस पाखंडवाद को ख़त्म करने के लिए आप लोग भी आगे आए। उन्होंने कहा कि रोटी बेटी का रिश्ता नहीं रखते आपस में, अनुसूचित जाति के लोग वाल्मीकि समाज से क्यों शादी नहीं, तो हमने कहा कि आप करें, आप आगे आए, आप बढ़ाए इस पहल को। कुछ जगह जो समझदार व्यक्ति है वह कर लेते हैं, हम देखते हैं आसपास में, हमने उनको समझाया, लेकिन आप भी आगे आए, आप भी इसमें बढ़ चढ़कर अपना योगदान दे और इसको व्यवस्था को, यानी कि जो जो रोटी बेटी की व्यवस्था है कि एक वर्ग दूसरे वर्ग में शादी करे और छोटी बड़े की हीन भावना को ख़त्म करे, इसके ऊपर भी। तीसरी बात थी कि ब्लड की, उन्होंने कहा कि ब्लड में भी जातिवाद है। हमने उनको वह एग्जाम्पल दिया नाना पाटेकर का क्रांतिवीर फिल्म का, कि यदि आप अपनी उंगली हमारे पास ला कर रखें और एक दूसरा जाति का व्यक्ति होगा, हम उनके ईंट मारेंगे, पत्थर मारेंगे उंगली में, इसके भी खून निकलेगा, उसके भी खून निकलेगा, और इसका नमूना संसार की किसी भी लैब में ले जाइए आप और वहाँ इस नमूने को दिखाइए और उसके बाद हमें बताइए किस जाति का था ये खून। उनके समझ में आई बातें, बहुत सारी ऐसी बातें थी। और जब हमने बताने की कोशिश की, और आज हम सबसे पहले बताएं कि हमारा मकसद किसी की आस्था को या किसी के जाति समुदाय या किसी धर्म को ठेस पहुंचाने का बिल्कुल भी नहीं रहता है, कभी ना ही रहेगा। जो समानता की बात करेगा, जो एकजुटता की बात करेगा, हम उसका समर्थन करेंगे, और जो तोड़ने की बात करेगा हम उसका विरोध करेंगे। और वैचारिक लड़ाई हो सकती है, ना कि किसी जाति विशेष के खिलाफ, किसी व्यक्तिगत विशेष के खिलाफ। और इसी का हम समर्थन करते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि आपसी भाईचारा बना कर रखें, आपसी भाईचारा बरकरार रहे, और जो भी आपकी मतभेद है उन सब चीज़ों को सरलता से आसानी से निपटाने की कोशिश करें, ना कि लड़ झगड़ कर। और जो जातिवादी घटनाएं होती है उनके खिलाफ श्रवण यानी कि ऊंची जाति के लोग जो अपना आप को मानते हैं वह लोग भी आगे आए, इस जातिवादी व्यवस्था को समाप्त करने में अपना अहम योगदान दे। और इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को, अपनी इस बात को विराम देंगे और आप सभी से इजाज़त लेंगे। जय भीम, धन्यवाद, नमस्कार, आदाब।